दुनिया का सबसे बेहतरीन और eco friendly festival Chhath Bihar में ही मनाया जाता है। लाखों बिहारियों को टिकट नहीं मिल रहा है बिहार आने के लिए, और जिसे मिल भी रहा है वो बिहार भेड़ बकरियों की तरह आ रहा है। कई लोग तो ट्रेन में आने और प्लेटफॉर्म पर ट्रेन पकड़ने के दरमियान कुचले गए, कई लोग उसमें जख्मी हो गए और कई लोग तो इवन मर भी गए। Nitish Kumar जी भारत के रेल मंत्री दो हज़ार एक से दो हज़ार चार तक रहे और दो हज़ार पाँच से अभी तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे समाजवाद को, नेता को जो समाजवाद के नाम पर सत्ता में आए और छठ पर्व की महत्व को ना समझ सके और ना ही बिहारियों की जरूरत को समझ सके। गुजरात में पीटा गया, कौन था? Bihari. मुंबई में सड़क पर सोने वाले को मारा गया, कौन था? Bihari. दिल्ली में बम फटा, फैक्ट्री में आग लगी, बॉयलर फटा, कौन था? Bihari. कश्मीर में गोलियां चली, कौन था? Bihari. पूरे देश में घटना होती है लेकिन मरने वाले में सिर्फ एक कॉमन होता है, वो होता है Bihari. कि पचास परसेंट आबादी बिहार का पलायन का शिकार हो गई है। आप समझिए पचास परसेंट मतलब छह करोड़ लोग बिहार के जो हैं पलायन का शिकार हो गए हैं। क्या आप जानते हैं पंजाब और हरियाणा में सस्ते दामों पर मजदूर मिले इसका प्रचार होता है, और वो मजदूर कहाँ का होता है? वो वही Bihari भाई होते हैं जो सस्ते दाम पर पंजाब और हरियाणा को मिल जाते हैं। चिट्ठी लिखते हैं केंद्र सरकार को कि अभी छठ आ गई है, बिहार के लिए स्पेशल ट्रेन चालू करवा दीजिए। मुख्यमंत्री जी, आप जानते हैं ट्रेन की हालात कैसे रहती है? Bihari भाई ट्रेन में वैसे आते हैं जैसे जानवर भी नहीं लाए जाते हैं। ये आप खुद से पूछिएगा कि अगर बाहर से आने वाली ट्रेन में छठ के समय अगर किसी Bihari की मौत हो जाती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? व्यक्तिगत सलाह होगी कि आप ऐनक के सामने पूछिएगा तो शायद ये और बेहतर होगा। खुद जेड सिक्योरिटी लेकर छठ घाट पर लाखों की भीड़ को खाली कराते हुए जाते हैं, वहां पर अर्घ देते हैं और अगला दिन पेपर के फ्रंट पेज पर आता है कि मुख्यमंत्री जी ने छठ का अर्घ दिया। क्या इससे छठ हो गई? लाखों बिहारियों जो टिकट नहीं मिलने के कारण बिहार नहीं आ पाए, जो इस लोकतंत्र में होने के बावजूद भी इस सुविधा से वंचित रह गए, उसके लिए बात कौन करेगा? और लाखों लोग जो ट्रेन के टिकट नहीं मिलने के कारण घर नहीं आ पाते हैं और छठ नहीं मना पाते हैं, उसके बारे में कौन जिक्र करेगा? लोकतंत्र हो या राजतंत्र, जनता ही सिर्फ भुगतती है। दिवाली का त्योहार खत्म होते ही पूरे बिहारियों में धार्मिक भावना जोर पकड़ने लगती है, क्योंकि दुनिया का सबसे बेहतरीन और eco friendly festival Chhath Bihar में ही मनाया जाता है। छठ आने से एक महीना पहले से छठ की तैयारियां और छठ की गीत गाने लगते हैं।
जो आपको Bihari होने पर गौरवान्वित करने को मजबूर कर देगी। लेकिन क्या आप जानते हैं, लाखों बिहारियों को टिकट नहीं मिल रहा है बिहार आने के लिए, और जिसे मिल भी रहा है वो बिहार भेड़ बकरियों की तरह आ रहा है। कई लोग तो ट्रेन में आने और प्लेटफॉर्म पर ट्रेन पकड़ने के दरमियान कुचले गए, कई लोग उसमें जख्मी हो गए और कई लोग तो इवन मर भी गए। घबराइए मत, ये आपके ही Bihari भाई हैं। Indian Institute of Population Studies का दो हज़ार बीस का आंकड़ा अगर पढ़िएगा तो आपको हैरान कर देगी, आप दंग हो जाइएगा। क्योंकि आंकड़ा ये था कि पचास परसेंट आबादी बिहार का पलायन का शिकार हो गई है। आप समझिए, पचास परसेंट मतलब छह करोड़ लोग बिहार के जो हैं पलायन का शिकार हो गए हैं। मैं ये आंकड़ा आपको इसलिए बता रहा हूं कि वर्तमान के जो मुख्यमंत्री हैं वो दो हज़ार एक से दो हज़ार चार तक इस देश के रेल मंत्री रहे। मतलब Nitish Kumar जी भारत के रेल मंत्री दो हज़ार एक से दो हज़ार चार तक रहे और दो हज़ार पाँच से अभी तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं। और अभी उन्होंने केंद्र सरकार को एक चिट्ठी लिखी कि छठ आ गई है, बिहार के लिए स्पेशल ट्रेन चालू करवा दीजिए ना। शर्म आनी चाहिए ऐसे समाजवाद को, नेता को जो समाजवाद के नाम पर सत्ता में आए और छठ पर्व की महत्व को ना समझ सके और ना ही बिहारियों की जरूरत को समझ सके। आश्चर्य तो तब होती है कि पूरे देश नहीं पूरे विश्व के सबसे उपजाऊ भूमि बिहार में है और बिहार के मजदूर पलायन होकर किसी अन्य राज्य में जाकर खेती करते हैं। क्या आप जानते हैं पंजाब और हरियाणा में सस्ते दामों पर मजदूर मिले इसका प्रचार होता है? जी सुन लीजिए, सस्ते दामों पर मजदूर मिले इसका प्रचार पंजाब और हरियाणा में होता है। और वो मजदूर कहाँ का होता है? वो वही Bihari भाई होते हैं जो सस्ते दाम पर पंजाब और हरियाणा को मिल जाते हैं। सवाल तो आप ही से होगा, इस देश के लगभग तीन चार साल आप रेल मंत्री रहे, इस प्रदेश के करीब सत्रह साल से आप मुख्यमंत्री रहे हैं और इस उपजाऊ उपजाऊ भूमि को दरकिनार कर यहाँ के लोगों को पलायन करने पर मजबूर कर दिए। और अभी चिट्ठी लिखते हैं केंद्र सरकार को कि अभी छठ आ गई है, बिहार के लिए स्पेशल ट्रेन चालू करवा दीजिए। मुख्यमंत्री जी, आप जानते हैं ट्रेन की हालात कैसे रहती है? Bihari भाई ट्रेन में वैसे आते हैं जैसे जानवर भी नहीं लाए जाते हैं। अगर उस स्थिति में अगर किसी Bihari की मौत हो जाती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? ये मुख्यमंत्री जी, ये सवाल मैं आपके लिए छोड़ता हूं। ये आप खुद से पूछिएगा कि अगर बाहर से आने वाली ट्रेन में छठ के समय अगर किसी Bihari की मौत हो जाती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? व्यक्तिगत सलाह होगी कि आप ऐनक के सामने पूछिएगा तो शायद ये और बेहतर होगा और सवाल का शायद जो मर्म है वो आपको महसूस हो जाएगी। मुख्यमंत्री जी, सवाल तो इतने हैं कि आपका पसीना छूट जाएगा, क्योंकि आए दिन ऐसी घटना होती है कि पूरे बिहारियों की दिल दहला देती है।
गुजरात में पीटा गया, कौन था? Bihari. मुंबई में सड़क पर सोने वाले को मारा गया, कौन था? Bihari. दिल्ली में बम फटा, फैक्ट्री में आग लगी, बॉयलर फटा, कौन था? Bihari. कश्मीर में गोलियां चली, कौन था? Bihari. पूरे देश में घटना होती है लेकिन मरने वाले में सिर्फ एक कॉमन होता है, वो होता है Bihari. सवाल तो और जवाब तो आपको देना ही होगा मुख्यमंत्री जी। जिस समाजवाद के नाम पर सत्ता में कसम खाकर आए थे, ना आज उसके पास नजर बचा है और ना ही विचार। समाज का क्या हश्र हो गया है पूरे Bihari जानता है। खुद जेड सिक्योरिटी लेकर छठ घाट पर लाखों की भीड़ को खाली कराते हुए जाते हैं, वहां पर अर्घ देते हैं और अगला दिन पेपर के फ्रंट पेज पर आता है कि मुख्यमंत्री जी ने छठ का अर्घ दिया। क्या इससे छठ हो गई? जी नहीं। लाखों के लाखों बिहारियों जो टिकट नहीं मिलने के कारण बिहार नहीं आ पाए, जो इस लोकतंत्र में होने के बावजूद भी इस सुविधा से वंचित रह गए, उसके लिए बात कौन करेगा? और लाखों लोग जो ट्रेन के टिकट नहीं मिलने के कारण घर नहीं आ पाते हैं और छठ नहीं मना पाते हैं, उसके बारे में कौन जिक्र करेगा, कौन बात करेगा? ये लोकतंत्र है महाशय, आप लोग भी जान लीजिए, लोकतंत्र हो या राजतंत्र, जनता ही सिर्फ भुगतती है। बिहार की बर्बादी के बारे में बात करें और नीतीश के परम मित्र लालू प्रसाद जी के बारे में ना बात करें तो शायद ये वीडियो अधूरा रह जाएगा। अधूरा इसलिए रह जाएगा कि जितना समय Nitish Kumar को मिला, लगभग उतना ही समय लालू प्रसाद यादव को बिहार में मौका मिला। लेकिन क्या हुआ, उसी समय में जितनी भी फैक्ट्रियां थी, जितने भी मिलें थी, सारे बंद हो गए। जूट फैक्ट्री हो या चीनी मिल हो, सभी बंद हो गए। पलायन का दौर की शुरुआत हो गई और आज इस नौबत तक आ गई कि आज आधी आबादी, मतलब छह करोड़ लोग सीधा इस पलायन से इफेक्टेड है। सरकारें आती रहेंगी, जाती रहेंगी, आज कोई और है, कल कोई और रहेगा, क्योंकि किसी के बाप के जागीर में यह सरकार नहीं है। लेकिन हम सभी का प्रयास और हम सभी का सवाल सरकार से यही होना चाहिए कि जो Bihari भाई वहां से नहीं आ पाए, जो Bihari भाई दूसरे प्रदेश में अभी रह रहे हैं, उनके लिए टिकट का बंदोबस्त किया जाए। इसके लिए सवाल किया जाए सरकार से, सरकार से जवाब के लिए पूछा जाए कि ये जवाब आप दीजिए और उस Bihari भाइयों के लिए टिकट का बंदोबस्त किया जाए। बाकी REBEL NEWS INDIA की तरफ से आप सभी को छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। बाकी मेरा नाम पंकज झा है और आप REBEL NEWS INDIA देख रहे हैं। कैमरे के पीछे हैं मोनू जी। बाकी धन्यवाद।
Thanks for watching Rebel News India. Stay tuned for more updates. Don't forget to like, share and subscribe.